Hello friends, welcome to my YouTube channel. ये वीडियो Permutation and combination पे होने वाला है। इसमें मैं बेसिक से लेकर इंटरमीडिएट और Advance लेवल तक जाऊंगा। इसमें कंप्लीट कॉन्सेप्ट होगा कि कैसे पीएनसी काम करता है, और साथ ही में मैं क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराऊंगा और एग्जाम से रिलेटेड, जैसे जो CSAT में कभी-कभी आता है, CGL, CHSL और डिफरेंट बैंकिंग एग्जामिनेशन, सब में ये कुछ क्वेश्चंस पीएनसी से रहता ही है। सो आज कंप्लीटली डिटेल में समझेंगे। ये बिगिनर क्लास है और बिगिनर के साथ साथ ही इंटरमीडिएट लेवल मैं ले जाऊंगा धीरे धीरे करके, ठीक है। तो आप समझते हैं पीएनसी का ज़रूरत क्यों पड़ा, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज हमारे पास मान के चलिए थ्री शर्ट्स हैं एंड टू पैंट्स हैं, और हमें निकालना है कि टोटल नंबर ऑफ combination कितना पॉसिबल है जिसको, जिसके तरीके से हम लोग इसको वियर कर सकते हैं, इसको पहन सकते हैं। तो मान के चलिए थ्री शर्ट्स हैं, मान के चलिए हम कलर ले लेते हैं, कलर हम मान के चलिए रेड ले लेते हैं, वाइट ले लेते हैं एंड ब्लैक, ठीक है। और टू पैंट्स का कलर ले लेते हैं येलो, अब yellow pants but still we take yellow and then G for green, just letter different रहे तो रैंडमली मैंने ले लिया। सो अब पॉसिबिलिटी क्या है हमारा, ये रेड पैंट रेड शर्ट हो सकता है और येलो पैंट हो सकता है, पहला पॉसिबिलिटी। रेड शर्ट हो सकता है, ग्रीन पैंट हो सकता है, दो पॉसिबिलिटी हुआ। Then white shirt yellow pant, white shirt green pant, then blue, B for blue और ब्लैक जो भी है, blue pant and green, blue के साथ फर्स्ट, uh, अरेंज करके ही लिखते हैं। So blue pant and blue shirt, white pant and blue shirt green pant. ये टोटल हमारा हो गया कितना, पाँच छः, हमारा टोटल छः तरीका से हम बना चुके हैं कि इतना पॉसिबिलिटीज़ में तीन शर्ट और दो पैंट हमारे पास रहे तो छः तरीके से हम लोग पहन सकते हैं। सो ये हुआ, ये normal fundamental principle of counting बोल सकते हैं। सिंपल हम काउंट करके हम बता दिए कि यस ये छः है। बट जस्ट सपोज ये तीन शर्ट के जगह हमारे पास सपोज थ्री हंड्रेड शर्ट होता और टू पैंट के जगह सपोज हमारे पास फाइव हंड्रेड पैंट्स होता, तो उसमें तो ये काउंटिंग यूज़ नहीं होगा, उसमें आप एक एक करके तो काउंट करेंगे नहीं। Then हम लोग यूज़ करते हैं, तब हमारा कंसेप्ट आता है कुछ मैकेनिज्म ऐसा हो कि हम लोग कुछ तरीके से डायरेक्टली इसको फाइंड आउट कर दें। तो अब देखिए ये जो हम लोगों ने इक्वेशन सॉल्व किया, इसको दूसरे तरीका से कैसे लिखा जा सकता है। हम दो पोजीशन बनाएंगे, फर्स्ट एंड सेकंड। ये मान लीजिए शर्ट का है और ये पैंट का है, ठीक है। अब देखेंगे शर्ट वाले पोजीशन में हमारा कितना पॉसिबिलिटी है, कितने तरीके से ये वाला पोजीशन को भरा जा सकता है। सो हमारे पास तीन शर्ट है, मतलब यहाँ पर तीन तरीका हो सकता है, या तो सिर्फ रेड आएगा, या तो वाइट आएगा, या तो ब्लू आएगा। मतलब तीन तरीका है हमारे पास शर्ट पहनने का। अब पैंट का देख लेते हैं, पैंट दो है हमारे पास, मतलब पैंट को पहनने का दो तरीका है। सो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि दोनों डिपेंडेंट इवेंट्स है।
मतलब दोनों साथ में डिपेंड कर रहा है, इसलिए इसमें मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये हमारा कितना आ गया, सिक्स आ गया, और हमारा ये काउंट करके भी सिक्स आया। इसका मतलब एक चीज़ क्लियर हो गया कि जब दो डिपेंडेंट इवेंट है और आप सिंपल एक पोजीशन ले लीजिए कि एक पोजीशन और सेकंड पैंट का पोजीशन कितना कितना पॉसिबिलिटीज से वो पोजीशन को भर सकते हैं, तो तीन इंटू दो ये छः, ये बेसिक कंसेप्ट हो गया। अब मान के चलिए एक इवेंट और बढ़ा देते हैं, जैसे तीन शर्ट्स दो पैंट रहने देते हैं और अब सपोज दो वेन्यू कर देते हैं। मान के चलिए वो या तो पार्क जा सकता है, दो वेन्यू यहाँ लिख देते हैं हम, या तो पार्क जा सकता है या सेकेंड रख लेते हैं मॉल वगैरह। चलिए पार्क जा सकता है, मॉल जा सकता है, ये कॉम्बिनेशन पहन के। तो अब हमारे पास ये छः कॉम्बिनेशन है, आर वाई आर जी ए है। तो सपोज ये छः छः कॉम्बिनेशन पहन के सब पी फोर पार्क जा रहा है, ठीक है, ये कॉम्बिनेशन हमारा हो गया। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट छः बनेगा, आप देखिए ध्यान से, ये सिंपल ये छः कॉपी पेस्ट कीजिएगा, यहाँ कॉपी पेस्ट कर दीजिएगा। अब ये ये छः कॉम्बिनेशन के साथ वो सेकेंड ऑप्शन मॉल, ये मॉल भी जा सकता है, ठीक है। तो अब यहाँ हमारा टोटल नंबर ऑफ पॉसिबिलिटी कितना आ गया, बारह आ गया, छः ये छः ये। तो इसका मतलब है अब इसको हम लोग डिकोड करते हैं। इसमें अब क्या होगा, जैसे शर्ट पैंट हम लोगों ने रखा था तो एक शर्ट के लिए, एक पैंट के लिए, एक वेन्यू के लिए कहाँ घूमने जाना है, ठीक है। शर्ट के लिए हमें पता है तीन चॉइसेस है, पैंट के लिए पता है दो चॉइसेस है, ये शर्ट है, ये पैंट है और ये वेन्यू क्या है, कहाँ पर घूमने जाना है। और वेन्यू के लिए भी दो चॉइसेस है, पार्क और मॉल, तो यहाँ टू हो गया। अब ये तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो तीन दूनी छः दूनी बारह, ये बारह हो गया, मतलब यही बारह जो हम लोगों ने काउंट किया था। तो आपको क्लियर हो रहा होगा जो काउंटिंग है वही एग्जैक्टली सेम ये प्रोसेस में हम आंसर निकाल रहे हैं, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पर मैं बता दूँ, ये आपको क्लियर हो गया, इससे रिलेटेड मैं अभी क्वेश्चंस कराऊंगा, एक दो क्वेश्चन, सो उससे आपको क्लियर हो जाएगा। एक चीज़ और बता देता हूँ, Permutation और combination का थोड़ा बेसिक बता देता हूँ। Permutation जनरली हम लोग उस जगह पे यूज़ करते हैं जहाँ पर हमें ऑर्डर मैटर करता है। सपोज हमारे पास ए बी सी डी करके लेटर है और हमें बोल दिया गया है कि इस चार लेटर में से कोई तीन लेटर चूज़ करो, तो सपोज हम लोग ए बी सी यूज़ कर दिए, ए बी सी चूज़ कर लिए, ठीक है। सो ए बी सी जब चूज़ किए और केवल अगर चूज़ करने का है कि तीन लेटर चूज़ करो, कितने तरीके से कर सकते हैं, तो उस केस में तो केवल हमारा ए बी सी एक पर्टिकुलर यूनिट हो जाएगा। लेकिन जब इसको सजाने का बात आया तो ए बी सी को हम लोग छः तरीके से सजा सकते हैं, A B C, A C B, B A C, B C A, C A B और सी बी ए, मतलब इसको छः तरीका से सजाया जा सकता है, ठीक है। ये Permutation मतलब जहां हमारा ऑर्डर मैटर करता है, ए बी सी डिफर करेगा ए सी बी से। लेकिन combination में क्या होता है, combination में जब आप क्वेश्चन देखिएगा उसमें सिंपल ये बोलेगा कि ए बी सी डी हमारा लेटर है, हम कितने तरीके से, जैसे सपोज ए बी सी डी चार पर्सन है, हम कितने तरीके से तीन पर्सन का टीम बना सकते हैं।
उस समय ए बी सी डी में कॉमन नहीं होगा, मतलब ये एग्जांपल नहीं लेते। combination में आप सिंपल एग्जांपल लेते हैं कॉमन का। सपोज 11 प्लेयर्स है हमारे पास, उस प्लेयर में डिफ्रेंसिएशन नहीं होता। जैसे ए बी सी डी में यहाँ डिफरेंट है ना, ए बी सी डी चारों डिफरेंट है, लेकिन combination के केस में क्या होता है कि जो हम टेस्ट केस लेते हैं, जैसे यहाँ ग्यारह प्लेयर लिए, ठीक है, इसमें से दो दो प्लेयर का हमको टीम बनाना है, तो सिंपल हम ग्यारह इलेवन सी टू होता है, सी फोर combination, ये आगे मैं समझाऊंगा। बट यहाँ जो दो होगा, सपोज दो प्लेयर आए होंगे ए बी एक टीम में, ठीक है, तो ए बी और बी ए ये दोनों अलग अलग केसेस नहीं होगा, because अगर एज अ टीम कंसीडर करेंगे तो एक टीम में दो लोग हैं, ए बी और बी ए दोनों तो सेम होगा, मतलब यहाँ ऑर्डर मैटर नहीं कर रहा है, यहाँ combination मैटर करता है। एक combination ले लिए ए बी का, बस ए बी वन ही कंसीडर किया जाएगा। तो ये आप समझ लीजिए। अब नेक्स्ट हम क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, इससे रिलेटेड मैं कुछ examples कराता हूँ आपको। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है लिखा है, find the number of four letter words with और without meaning which can be formed out of the letter word rose where the repetition of the letter is not allowed. Repetition allowed नहीं है और हमारे पास केवल चार लेटर है, आर ओ एस ई। अभी जो हम लोगों ने ये एग्जांपल समझा था शर्ट पैंट्स वाला, सेम हम प्रोसेस यूज़ करेंगे, क्योंकि काउंटिंग को मैंने रिलेट करके बता दिया तो आपके माइंड में क्लियर हो गया होगा कि ये कैसे काम करता है इंटरनली, ठीक है। अब आ जाते हैं क्वेश्चंस पे। अब फोर लेटर वर्ड बनाना है तो हम चार पोजीशन ले लेंगे, क्योंकि चारों पोजीशन में एक एक लेटर फिट होगा। और ध्यान दीजिएगा कि विद और विदाउट मीनिंग आपको चेक नहीं करना है कि वो डिक्शनरी में उसका कुछ मीनिंग है कि नहीं। एंड थर्ड है कि रिपीटेशन not allowed है, ठीक है। सो जस्ट सपोज हम पहले पोजीशन पे हमारे पास कितना पॉसिबिलिटीज़ है, फर्स्ट पोजीशन पे हमारे पास चार लेटर बचा हुआ है, तो हमारे पास चार पॉसिबिलिटी होगा, चारों में से कोई एक लेटर को हम फिट कर देंगे पहले नंबर पे, ठीक है। अब चार में से जब कोई एक लेटर फिट हो गया, सपोज हम लोग आर को ही फिट कर दिए, एग्जाम्पल ले रहा हूँ बस मैं, आर को फिट कर दिए। अब हमारे पास कितना लेटर, कोई भी फिट हो सकता है। अब हमारे पास कितना लेटर बचा, क्योंकि यहाँ लिखा है रिपीटेशन नहीं कर सकते। अब हमारे पास केवल तीन लेटर बचा है, ओ एस ई। अब नेक्स्ट पोजीशन का जब बारी आएगा तो केवल तीन लेटर बचा रहेगा, मतलब नेक्स्ट को केवल तीन तरीका से फिल किया जा सकता है। तो वैसा ही जब दूसरे पे मान के चलिए हम लोग एस फिट कर दिए तो हमारे पास ओ और ई बच गया। नेक्स्ट पोजीशन के लिए हमारे पास केवल दो लेटर बचा हुआ है, टू हो गया। और नेक्स्ट पोजीशन में बस ओ ई में सपोज यहाँ ई आ गया तो हमारे पास बस ओ बचा होगा, यहाँ के लिए ओ मतलब एक पोजीशन ही बच गया। तो इसको हम लोग सिंपल मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा चार तीन बारह दूनी चौबीस। सो ये सिंपल सा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, तो आपको क्लियर हो रहा होगा। अब देखिए यहाँ एक क्वेश्चन मैं मॉडिफाई कर देता हूँ। सपोज यहाँ लिखा है ना where repetition of the letter is not allowed. Suppose अगर रिपीटेशन अलाउड होता तब क्या होता, that means repetition allowed होता तो फर्स्ट पोजीशन पे आपके पास इनिशियल में रोज है तो इसका चार लेटर चारों अवेलेबल है तो यहाँ चार हो जाता है, ठीक है। सेकंड में क्या है क्योंकि अगर हम सपोज are ही लिख देते हैं लेकिन बोला है रिपीटेशन अलाउड है, मतलब फिर आर अवेलेबल है फिर यूज़ करने के लिए, मतलब सेकंड पोजीशन में भी हमें चार पोजीशन चार लेटर अवेलेबल है, फिर थर्ड पे भी चार अवेलेबल है, फोर्थ पे भी चार अवेलेबल है। इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा four to the power four. So ऐसे यूज़ करते हैं जब रिपीटेशन और नॉन रिपीटेशन वाला क्वेश्चन आता है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा ये कॉन्सेप्ट से। अभी मैं ये कॉन्सेप्ट्स करा रहा हूँ because ये फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग को कैसे हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। अब एक दो एग्जाम्पल के बाद सिंपल यही जितना एग्जाम्पल मैंने यही क्वेश्चन को मैं Permutation और combination से डायरेक्टली फार्मूला वाइज कराऊंगा। सिंस मैं ये Beginners के लिए भी है तो उन्हें कभी-कभी डाउट हो जाता है कि कैसे चीज़ें काम कर रही है, इसलिए मैं समझा रहा हूँ। अब एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Given four flags of two of different color, how many different signal can be generated if signal require the use of two flag one below other। मतलब दो ऐसा फ्लैग, फ्लैग है, इसमें एक कलर होगा, पहला कलर यहाँ आएगा, दूसरा कलर यहाँ आएगा, और हमारे पास टोटल कलर कितना है, चार कलर है, ठीक है। और बोला क्या गया है कि डिफरेंट कलर यूज़ करना है, मतलब रिपीटेशन अलाउड नहीं है। तो मान के चलिए चार में से कु-, जो फर्स्ट पोजीशन हम देख रहे हैं तो यहाँ पर हमारे पास चार पॉसिबिलिटी है, चारों में से कोई भी एक कलर हम लोग यूज़ कर सकते हैं। अब सेकंड वाले में देखेंगे तो चार में से एक कलर यूज़ हो गया रहेगा, मतलब हमारे पास तीन कलर बचा होगा। तो सेकंड वाले में हमें तीन कलर ही पॉसिबिलिटी है, तो four into three that is twelve. ये सिंपल सा आंसर है। और इसी केस में अगर रिपीटेशन अलाउड होता तो पहले में चार पॉसिबिलिटी होता और दूसरे में भी जो यूज़ कर दिए हैं उसे भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब स्टिल हमारे पास चार होता तो चार हमारा हो जाता, that means sixteen answer हो जाता। जब भी रिपीटेशन अलाउड है ना तो सिंपल आप जितना नंबर ऑफ पॉसिबिलिटी दिया है उसका पावर में जितना पोजीशन है, जैसे यहाँ पर दो है तो दो पोजीशन कर दीजिए। जैसे लास्ट वाला एग्जांपल में रिपीटेशन जब अलाउड था सेकंड वाले ऑप्शन में, तो इसमें कितना था, चार था, और पोजीशन कितना था, चार था, तो answer directly four to the power four आप लिख सकते हैं, ठीक है। और एक हम और एक ट्रिक मैं यहाँ बता देता हूँ, पहले एक फैक्टोरियल में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ फैक्टोरियल होता क्या है। सपोज फैक्टोरियल को हम लोग ऐसे भी डिनोट करते हैं और ऐसे भी डिनोट करते हैं। इसका मतलब है एन फैक्टोरियल का मतलब होता है एन इंटू एक एक माइनस करते जाएंगे, n minus one, n minus two, ये इंटू का है, और तब तक जाएंगे वन तक जाएंगे जब तक वन ना हो जाए। सो एग्जाम्पल है जैसे फैक्टोरियल फोर है तो ये हमारा हो जाएगा four into three into two into one, that is बारह दूनी चौबीस, ये चौबीस हो गया। जैसे फैक्टोरियल थ्री है, ये हमारा three into two into one, ये सिक्स हो गया। और फैक्टोरियल वन हमारा वन होता है और फैक्टोरियल ज़ीरो भी वन होता है, ये आप याद करके रखिएगा, फैक्टोरियल ज़ीरो वन होता है, ठीक है। और एक और अरेंजमेंट आप बता देते हैं, जैसे मान के चलिए फैक्टोरियल फाइव है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं five into four into three into two into one, ठीक है। अब देखिए ये चार जो पार्ट है फोर के बाद में, ये क्या है एक्चुअल में ये फैक्टोरियल फोर है। देखिए फैक्टोरियल फोर में भी यही लिखे थे, तो इसको हम लिख सकते हैं five into factorial four. So ये इक्वेशन भी याद रखिए, कभी कभी काम आता है। तो इससे हम जनरलाइज करेंगे इस इक्वेशन को तो क्या पता चल रहा, अगर यहाँ एन रख लेते हैं, n factorial is equal to ये एन है क्योंकि एन से स्टार्ट होता है, एन इंटू एन माइनस वन का फैक्टोरियल। ये आप जनरल इक्वेशन लिख सकते हैं। इसको और एक्सपेंड करना चाहें तो n into n minus one into n minus two का फैक्टोरियल। आप सिंपल जनरलाइज कर सकते हैं, आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया तो आप जनरलाइज जनरलाइज कर सकते हैं। तो अब आते हैं पहले वाले क्वेश्चन में। अब यहाँ देखिए, जब ये वाला क्वेश्चन मैंने सॉल्व कराया था four into three into two into four, तो ये एग्जैक्टली क्या है, फैक्टोरियल फोर का वैल्यू है। फैक्टोरियल फोर का वैल्यू हम लोगों ने निकाला था चौबीस है, तो वो एग्जैक्टली फैक्टोरियल फोर का आपको वैल्यू दिख रहा है, ये वाला पार्ट, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि हमारे पास अगर रोज़ है, रोज़ वर्ड है और हमें चार जगह सजाना है, चार लेटर है, चार जगह सजाना है और रिपीटेशन अलाउड नहीं है, जैसे रिपीटेशन अलाउड नहीं है तो उसमें डायरेक्टली आप फैक्टोरियल फोर आंसर लिख सकते हैं। और रिपीटेशन अगर अलाउड है तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, टोटल नंबर फोर क्या है कि टोटल नंबर ऑफ हमारा पोजीशंस, कि कितना पोजीशंस है, और उसके ऊपर जो पावर आएगा वो हमारा हो जाएगा total number of given letter. तो ये एक ट्रिक आप यूज़ कर सकते हैं। जनरली जब आप वीडियोस देखेंगे तो यही ट्रिक बताते हैं कि अगर चार चार लेटर है, चार जगह सजाना है फैक्टोरियल फोर, लेकिन बहुत लोगों को समझ में नहीं आता क्यों फैक्टोरियल फोर होता है। अभी मैंने एग्जैक्टली क्लियर करा दिया पूरा फॉर्मूला से। और जब रिपीटेशन अलाउड होता है तो हम लोग four to the power four, because four is the position and above जो पावर है टोटल नंबर ऑफ केसेस, ठीक है। तो वैसे करके हम लोग लिख सकते हैं। ये थोड़ा मैंने उल्टा बता दिया, ये ध्यान दीजिएगा। ये जो नीचे वाला फोर है, जैसे A to the power B है, ये क्या है, ए मतलब आर ओ एस ई में जितना नंबर है, because her position पे चार चार पॉसिबिलिटी आ रहा है, किसके वजह से, चार लेटर के वजह से। सो ए जो नंबर होगा तो कितने नंबर ऑफ पॉसिबल वैल्यूज है, और बी जो होगा कितना नंबर ऑफ पोजीशन है, जैसे वन टू थ्री फोर, ये पोजीशन ये बी होगा और ये ये होगा। अगर मैंने वीडियो से थोड़ा पहले अगर कुछ उल्टा बोला हो तो आप करेक्ट कर लीजिएगा, ये करेक्ट है जो अभी मैंने बताया, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने बता दिया कि चार है और आपको दो सजाना है तो आप डायरेक्टली ऐसे कर सकते हैं। सेकंड वाला तो आप कर ही सकते हैं, because second वाला में अगर क्या बताया था मैंने कि अगर रिपीटेशन अलाउड है तो सबसे पहले क्या देखेंगे कि टोटल पॉसिबिलिटीज, टोटल स्पेस हमारा कितना है। तो टोटल स्पेस हमारा कितना है, यहाँ पर कितने पॉसिबिलिटी तरीके से कर सकते हैं। फ्लैग हमारा चार है तो चार, और टोटल स्पेस कितना है वन और टू, तो चार के पावर में टू, ये हो गया। ये फर्स्ट वाला में आप फैक्टोरियल नहीं यूज़ कर सकते, इसमें Permutation का कंसेप्ट आएगा, मैं बताऊंगा थोड़ा सा आगे, थोड़ा सा आप यहाँ पर पेशेंस रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many two digit even numbers can be formed from the digit one two three four five if the digit can be repeated. यहाँ देखिए, ये ध्यान दीजिएगा, ये रिपीट है और एक कंडीशन और दिया है कि टू डिजिट नंबर बनाना है और इवन नंबर बनाना है। ये तीन चीज़ हम देख के चलेंगे। टू डिजिट नंबर सबसे पहले डायरेक्टली आप फिगर आउट कर लीजिए, टू डिजिट नंबर में हम दो गो दो पोजीशन हम बना लेते हैं, ठीक है।
अब आते हैं इवन नंबर में। इवन नंबर में आपको पता है कि जो लास्ट डिजिट होगा वो इवन होगा, तो हमारे पास क्या है 1 2 3 4 5, तो इवन हमारा 2 और 4 है, मतलब लास्ट के लिए हमारे पास कितना पॉसिबिलिटी बच रहा है, लास्ट के लिए हमारे पास केवल 2 बच रहा है, 2 चांसेस है, 2 और 4। और फर्स्ट के लिए हमारे पास कितना पॉसिबिलिटी बच रहा है, सिंस यहाँ पर रिपीटेड लिया है कि रिपीट कर सकते हैं आप, मतलब 1 2 3 4 5 पांचों अवेलेबल होगा। अगर गलती से यहाँ कल हमने 2 लिख भी दिए तो ये 2 भी अवेलेबल होगा यहाँ के लिए, क्योंकि रिपीटेशन अलाउड है, तो यहाँ पर 5 हो जाएगा, तो इसका सिंपल आंसर 10 हो जाएगा, ठीक है। वो जो मैंने कंसेप्ट बताया था कि 4 टू द पावर 4 या two, four to the power square, वो तब होगा जब कोई कंडीशंस नहीं है, वहाँ कोई कंडीशंस नहीं था, रिस्ट्रिक्शंस नहीं था, बट यहाँ रिस्ट्रिक्शंस है कि आप इवन नंबर लेना है, तो उस केस में आपको वो वो फैक्टर को कंसिडर करना होगा। नेक्स्ट हम आते हैं, नेक्स्ट एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। Find the number of different signals that can be generated by arranging the at least two flag in the order one below other on a vertical staff if 5 different flag are available. अब देखिए 5 डिफरेंट फ्लैग अवेलेबल है हमारे पास, डिफरेंट कलर के फ्लैग अवेलेबल है। क्वेश्चन क्या पूछा है कि एटलीस्ट 2, इसका मतलब है हम at least 2 flag in order, ठीक है। तो 2 फ्लैग यूज कर सकते हैं हम लोग, 3 फ्लैग यूज कर सकते हैं, 4 फ्लैग यूज कर सकते हैं और 5 फ्लैग यूज कर सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम 5 है, मतलब ये हमारा 5, ये, ये 4 कॉम्बिनेशन में बैठ रहा है कि 2 फ्लैग, 3 फ्लैग, 4 फ्लैग, 5 फ्लैग। अब 2 फ्लैग के लिए हम एग्जाम्पल लिखते हैं, तो हमें पता है, हम अब मैं थोड़ा डायरेक्ट डायरेक्ट करूंगा, जैसे 2 फ्लैग है और हमारे पास 5 फ्लैग अवेलेबल है और हमें 2 फ्लैग ही यूज़ करना है, तो हमें 1 और 2, ठीक है। और हमें बोला गया है यहाँ पर देखिए, अ, generator arranging the 2 flag in order, तो मतलब एक फ्लैग यूज हो, हो गया होगा तो दोबारा तो यूज नहीं होगा, बट ऑब्वियस, मतलब ये विदाउट रिपीटेशन का क्वेश्चन है, विदाउट रिपीटेशन, because एक फ्लैग अगर हम लोग वहाँ लगा दिए तो दूसरा वो तो फ्लैग यूज हो चुका है। तो यहाँ क्या देखेंगे, फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए ध्यान से क्या है। तो यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन में हम 5 तरीके से सजा सकते हैं, कोई भी 5 में से कोई एक फ्लैग ले लेंगे और दूसरा पोजीशन में 4 होगा because 4 flag बचा होगा, मतलब ये हमारा 20 हो गया। वैसे ही अगर इसमें 3 में देखेंगे तो 3 पोजीशन हमारा होगा, पहला में कोई भी 5, दूसरा में एक कम हो गया होगा 4, तीसरा में 3। तो ये आपको क्लियर हो रहा, पाँच चौके बीस, तीन साठ। चौथा में वैसे ही मैं लिख रहा हूँ 4 बार होगा, 3 इंटू टू इंटू वन, तो 120 हो जाएगा ये। और पांचवा means 5 into four into three into two into one, ये भी 120 होता है। तो अब टोटल काउंट कर लेंगे, 240 और 240 60 300 और ये 20, 320, मतलब इसका आंसर हो गया 320। तो ये आपने समझ लिया, ये एग्जाम्पल क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब देखिए, अब हम लोग च-, चलते हैं Permutation और combination का थोड़ा सा बेसिक जानते हैं, फॉर्मूलाज वगैरह जान लेते हैं।
Combination का जैसे हम लिखते हैं एन सी आर, इसे जनरली हम लोग लिखते हैं factorial n divided by factorial r by factorial n minus r, ठीक है। ये फॉर्मूला है, आप याद कर लीजिएगा। Then N P R, P for permutation, C for combination, इसमें factorial n divided by factorial n minus r, ठीक है। अब इन दोनों में अगर रिलेशन एस्टेब्लिश करना है तो हम क्या कर सकते हैं? सो देखिए, अगर एन सी आर का जो वैल्यू है, जैसे एन सी आर का हम यहाँ लिख देते हैं, एन सी आर का ये जो हमारा वैल्यू है, इसमें अगर हम लोग फैक्टोरियल आर मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, तो आप देख रहे हैं अगर फैक्टोरियल आर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आर पार्ट और ये आर पार्ट कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये जो हमारा जो वैल्यू बच जाएगा ये एन पी आर हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से एक इक्वेशन लिख सकते हैं कि N P R is equal to N C R into factorial R, ये इक्वेशन आ सकता है। मैं करके भी बता देता हूँ, एन सी आर को मैं इक्वेटी कर देता हूँ, factorial n factorial r factorial n minus r into factorial r, ये आर कैंसल, ये r cancel, so factorial n minus factorial n minus r, ये होता है एन पी आर। सो ये फार्मूला भी याद, ये तीन फार्मूला आप याद करके रखिएगा, आगे काम आएगा, ठीक है। अब दे-, अब चलते हैं Permutation का क्वेश्चंस पे। एक क्वेश्चन मैंने जो ये लास्ट क्वेश्चन जो कराया था, ये वाला ही क्वेश्चन, इसको अगर हम लोगों को Permutation से करना होता तो कैसे करते हैं? Permutation में मैंने बताया था कि ऑर्डर मैटर करता है और combination में मैंने बताया था ऑर्डर मैटर नहीं करता है। ये वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है, ऑलमोस्ट 20 मिनट ये वीडियो जा चुका है, और मुझे पता है कि स्टूडेंट का जो अटेंशन स्पैन होता है 20 मिनट से ज़्यादा वो देखना नहीं चाहते। तो मैं ये काम कर रहा हूँ कि जो पीएनसी का जितना क्वेश्चंस है मैं ट्राई करूँगा कि इसे 3 या 4 वीडियो पार्ट वाइज करके बनाऊँ। तो ये वीडियो में मैं यहीं तक अभी स्टॉप कर रहा हूँ। अब नेक्स्ट वीडियो मैं बैक टू बैक अपलोड कर दूंगा, आप जाके डायरेक्टली भी वहाँ से देख सकते हैं, और साथ ही मैं अगर मैं वीडियो का लिंक भी मैं साथ में इस वीडियो के नीचे दे दूंगा, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए, and also like and press the bell icon so that you will get the notification as soon as I will upload the video. So thank you for today.